Hello, आज मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज दिखाने जा रही हूँ। हम ivf यानी testtubebaby laboratory में बेबीज यानी embryos कैसे बनाते हैं। I am ready now.
करीबन दस दिन के हार्मोन्स के इंजेक्शन के बाद ओवरीज में एग्स मैच्योर हो जाते हैं, तो ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी के माध्यम से हम एग रिट्रीवल प्रोसीजर करते हैं, जो लाइट एंड जनरल एनेस्थीसिया में होती है, पंद्रह बीस मिनट में खत्म हो जाती है और पेट पे किसी तरह का कट या टांके नहीं आते हैं। एग रिट्रीवल प्रोसीजर से जो एग्स कलेक्ट होते हैं वो फॉलिकुलर फ्लूइड से भरी test tubes I V F lab में आगे की प्रोसीजर के लिए जाती है। वहाँ पे एग्स का क्लीनिंग होता है और जो एग्स मैच्योर और क्वालिटी वाइज बेस्ट है उनका सिलेक्शन होता है और ivf की आगे की प्रिपरेशन के लिए उनको कल्चर मीडिया में रखा जाता है। तो आइए देखें ह्यूमन एग्स कैसे दिखते हैं। बाद में इक्सी यानी इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन की प्रोसीजर की जाती है। यह ivf की एडवांस प्रोसीजर है जिसमें माइक्रो मैनिपुलेटर मशीन की हेल्प से हर एक हेल्दी एग के अंदर हर एक स्पर्म फर्टिलाइजेशन के लिए इंजेक्ट किया जाता है, जिससे फर्टिलाइजेशन रेट इंप्रूव होता है। ये फर्टिलाइज किए गए एम्ब्रियो स्पेशल कल्चर मीडिया में इंक्यूबेटर में तीन से पाँच दिन यानी ब्लास्टोसिस्ट तक विकास के लिए रखे जाते हैं।
So this is how we make babies, means embryos in embryology lab.